नमस्कार प्यारे विद्यारतियों स्वागत आपका द्रिस्टी टीचिंग एक्जाम्स में आज हम लोग UGC NET-JRF के ही पुर्थम प्रशन पत्र में सिक्षण अभिवरत्ती के एक महत्पूर्ण बिन्दू को लेकर बात करेंगे हम लोग Team Teaching Method को लेकर या कहिए समू सिक्षण पत्ती को लेकर पढ़ना शुरू करेंगे ये विधी जब हम कक्षा में सिक्षण विधिया पढ़ रहे होते हैं सिक्षण विधियों में भी जब हम बड़े समू की सिक्षण विधिया या आप यू कहिए जब हम अध्यापक केंद्रित सिक्षण विधियों को पढ़ रहे होते हैं उस समय हमारे सामने ये बिंदू आता है समू सिक्षण विधि या समू सिक्षण पत्ती क्या होता है इस विधि में जब हम अध्यापक केंद्रित सिक्षण विधि कह रहे हैं इसको मतलब है कि इस विधी के केंद्र में कौन रहते हैं अध्यापक रहते हैं अब इसको यदि हम अर्थ से ही समझें एक तो हो गया सम्हूं सम्हूं कहने का मतलब ही है कि उसमें एक से अधिक व्यक्ति है और जब ये सिक्षन विधी है तो इसका अर्थ हुआ कि उसमें एक से अध अधिक सिक्षक्षा मिल होंगे, तभी तो सम्हू में सिक्षण हुआ, ये अध्यापक केंद्रत विधी है, ध्यान रखना है, तो सम्हू सिक्षण पदती या सम्हू सिक्षण विधी क्या है, कि जब हम एक ही कक्षा के विद्यारतियों को पढ़ाने के लिए एक से अधिक सिक एक समहू में शामिल होते हैं यानि कि आप ऐसा कह लिजे कि कम से कम दो या दो से अधिक सिक्षक जब एक ही कक्षा को पढ़ाने के लिए विद्यारतियों के साथ में या एक ही कक्षा के विद्यारतियों को अधिगम कार रहा या अपना सिक्षन कार कराने के लिए सिक्षक शा जाता है यदि हम ब्यावारिक रूप में बात करें तो इसके कुछ जो दोश हैं उनको लेकर तो समझेंगे ही लेकिन हम एक बात तो इसके बारे में निश्चिति ये कह सकते हैं कि हाँ बड़े सम्हूं में पढ़ाने के लिए ये एक परिवर्तनात्मक दृष्टिकोन तो है यदि विद्यारतियों के दृष्टिकोन से देखा जाए तो विद्यारतियों के लिए तो ये बहुत हितकर है विद्यारतियों के लिए तो बहुत लाबकारी विधी है विद्यारतियों को एक ही विशे को पढ़ाने के लिए अलग-अलग कम से कम दो या दो से अधिक परना हाला तो यह होते हैं कि जो सिक्षक विद्यारती अनुपात होना चाहिए वैसा अनुपात भी उपलब्द नहीं हो पाता है वैसे उतने सिक्षक भी उपलब्द नहीं हो पाते हैं अब इस विधी में क्या होगा कि दो या दो से अधिक सिक्षक विद्यारतियों को कारे कराने के लिए या जो सिक्षक योजना बनाते हैं योजना बनाने के लिए शामिल होंगे अब वो सिक्षक करेंगे क्या जिसे मान के चलिए हम उधारन लेते हैं कि एक कक्षा में विद्यारतियों को पढ़ाने के लिए तीन सिक्षक शामिल होते हैं हम केवल एक उधारन लेकर समझ रहें तो इसमें जो एक सिक्षक होंगे पहले सिक्षक क्या करेंगे पहले सिक्षक कक्षा में उस विशय को लेकर जिस भी विशय को पढ़ा रहे होंगे तीनों एक ही विशय को पढ़ाएंगे तीनों एक ही विशय को पढ़ाएंगे अब एक सिक्षक क्या करेंगे अपने उस विशे में पूरे उस प्रकरण को लेकर व्याख्यान देंगे, यानि कि एक सिक्षक क्या करेंगे, प्रकरण के संदर्व में प्रकरण को लेकर व्याख्यान देंगे, या आप ये कह सकते हैं कि एक सिक्षक क्या करेंगे, उस विशे के जो बिंदु पढ़ाय जा र कर विद्यारतियों के साथ में बाते साजा करेंगे विद्यारतियों को अवगत कराएंगे सध्धानतिक पक्ष को लेकर तो एक सिक्षक क्या कर रहे हैं उस विशे के उस बिंदू के सध्धानतिक पक्ष को लेकर बात कर रहे हैं जो दूसरे सिक्षक होंगे उस प्रक्रण के उस बिंदू के व्याभारिक पक्ष को लेकर विद्यारतियों के साथ में ग्यान को साजा करेंगे, विद्यारतियों को चीजे सिखाएंगे, व्याभारिक पक्ष जो प्रैक्टिकल पॉइंट है या प्रैक्टिकल चीजे है वो बाते विद्यारतियों को उस विशे के उस बिं समसामाईक पहलू जो होंगे उनको लेकर बात करेंगे तो आप इस बात को समझकर आप ये तो कहेंगे कि हाँ एक परिवर्तना अत्मक दरष्टिकून तो है यानि कि इसमें जब विद्यारतियों के साथ में दो या दो से अधिक सिक्षक शामिल होंगे तो विद्यारतियों के लिए जो योजना बनानी है विद्यारतियों को जो सिक्षन कारे कराना है विद्यारतियों का जो अधिगम होगा वो वास्तवी का अधिगम कराना है तो उसम ये बढ़ जाता है क्योंकि उसमें एक से अधिक जो मस्तिश्क हैं वो क्रियाशिल हो जाते हैं ऐसे ही यदि हम कहते हैं कि समस्या बाटने से कम हो जाती है क्यों कम हो जाती है क्योंकि लोग अपने अपने विचार दे देते हैं आप भी तो यही करते होंगे किसी समस्या में प क्रिया में तो विद्यारतियों के लिए कितना हितकारी होगा विद्यारती तो बहुत अधिक लाभानवित होंगे इस चीज से एक सिक्षक आएंगे जो उस विशे के जो बिंदू पढ़ाया जा रहा होगा उसके सैध्धानतिक पक्ष को इसपस्ट करेंगे सैध्धानतिक ज् दूसरे सिक्षक क्या करेंगे उसके विवारिक पक्ष को लेकर उसके प्रैक्टिकल चीजों को लेकर विद्यारतियों को समझाएंगे और जो तीसरे सिक्षक होंगे वो जो करंट में चीजे चल रही है जो वरतमान में चीजे चल रही है जो सामसामाइक पहलू है उनको ले अलग सिक्षक कर रहे होंगे, तो अब सीधी सी बात है कि हर सिक्षक अपने सिक्षण कारे के लिए एक अलग विधी का उप्योग कर सकते हैं, यानि कि एक से अधिक विधी के द्वारा सिक्षण कारे भी हो जाएगा, साथ ही यदि हम मुल्यांकन के दृष्टिकोन से बात करे तो विधीयारतियों का मुल्यांकन करने के लिए भी तो एक से अधिक सिक्षक उसमें शामिल हो गए, तो आप क्या कह सकते हैं, जैसे आप देखेंगे जो हम कहें जो विचार गोस्थी होती है, वो इसी का उधारन है, विचार गोस्थी इसी का उधारन है, या आप विचार गोस्थी कहिए, या आप परिसम्माद कहिए, पैनल चर्चा कहिए, वो सब इसी के सम्हू सिक्षन विधी के ही विभिन रूप हैं, अलग-अलग रूप हैं, बात समझ में आई होगी, अब इतनी बात समझने के बाद यदि आप से पूछा जाए कि आप सम्हू सिक पद्धती के गोण, अब यहां एकदम ऐसा नहीं कि आपको बहुत रटने के आवश्यक्ता होगी, कुछ बाते आप सहज ही बता पाएंगे, कुछ बाते आप डेराइव कर लेंगे, जब हमने ये सीख लिया, कि इस विधी में दो या दो से अधिक सिक्षक एक कक्षा में श कहेंगे, कि इस विधी का प्रियोग करके या इस विधी के दवारा विद्ध्यारतियों को, विशे को अच्छे तरीके से समझने में या उत्तम ढंग से समझने में साहिता मिलती है, या आप ये कह सकते हैं कि इस विधी के द्वारा विध्यारतियों को इस विधी के द्वारा विध्यारतियों को किसी विशय को उत्तम ढंग से समझाया जा सकता है सहजता के साथ कहपाएंगे आब इस बात को यदि एक ही विशय को लेकर एक ही बिंदु को लेकर दो यə दो से अधीक अलग-अलग सिक्षक समझा रहे हैं तो क्या होगा ? उस विशय को लेकर तो विथ्यारतियों की कोई शंका शेष्ण नहीं रह जाएगी उस विशय को लेकर विद्यारतियों के कोई डाउट नहीं बचेंगे, यानि कि विद्यारति उस विशय का एक ही बार में वास्तविक अधिगम कर पाएंगे, इस चीज की संभावना यह अधिक हो जाएंगी, बात समझ माई होगी, यहनि कि हम क्या कह सकते हैं, कि इस विधी का प्रियोग करके विद्यारतियों को विशय को अच्छे से और उत्तम ढंग से बहुत बहतर तरीके से समझाया जा सकता है, पढ़ाया जा सकता है, विद्यारतियों को अधिगम बहतर ढंग से कराया जा सकता है, साथ ही जैसा मैंने कहा कि जब दो या दो से अधिक सिक्षक हैं कि इसमें कई सारी जो सिक्षण तकनीके हैं तो कई सारी सिक्षण तकनीकों का अनुपूलतम उप्योग किया जा सकता है इस विधी का प्रियोग करके कई भिन भिन उपकरणों का अनुपूलतम उप्योग किया जा सकता है एक गुण आप क्या कह सकते हैं कि इसमें कई तखनीकों तथा उपकरणों अनुकूलतम उपयोग किया जा सकता है उपयोग किया जा सकता है और कोई बिन्दु गुण में आपके मन में आ सकता है जैसे आप और एक बात क्या कह सकते हैं यदि हम सिक्षन की गुणवत्ता को लेकर बात करें जैसे हमने कहा कि विद्यारती इस विधी का उपयोग करके वास्तविक अधिगम कर लेंगे अधिक संभावना है विद्यारती का वास्तविक अधिगम करने की जब विद्यारती का अधिगम वास्तविक हो रहा है इसका मतलब है कि सिक्षक का सिक्षन भी प्रभावी होगा ये दोनों चीजे तो एक दूसरे से जुड़ी हुई है यदि सिक्षक का सिक्षण प्रभावी है तो कहीं न कहीं इस बात में यह बात भी नहीं थे कि विद्यारतियों का अधीगम भी वास्तवी का अधीगम होगा विद्यारतियों का अधीगम भी प्रभावी अधीगम होग एक गुणापी अभी कह पाएंगे, इस विधी के उतियोग से गुणवत्ता में रुदहार किया जा सकता है, अचा अब ये तो हो गई गुण की बात, अब आप एक बात सोचिए कि जब सारे गुण ही हैं, यदि हम इतने गुण की बात कर रहे हैं, फिर भी आप देखेंगे कि व्याभारिक रूप में अपने इस विधी का प्रियोग होते नहीं देखा होगा, ये हम एक दम प्रेक्टि इतने बहतर परिणाम देती है सिक्षन की ये विधी, फिर इस विधी का उप्योग क्यों नहीं किया जा था, इसका मतलब है कि इसमें कुछ दोश भी होंगे, इसका अर्थ तो यही हुआ कि सम्हू सिक्षन विधी के कुछ दोश भी होंगे, ये सम्हू सिक्षन के कुछ दो क्या खामिया है इसमें देखिए यदि आप भारत विशेस के संदर में बात करेंगे तो अभी भी आप यदि देखते होंगे कभी आप अवसर मिले समय मिले या समय निकाल कर कभी सिक्षा मंत्राले की साइट पर विजिट कीजिए वहां जाकर देखिए आपको कुछ आंकडे दिखाई देंगे वहां आपको जो सिक्षक विद्यारती अनुपात है भारत में जो आवजशक है और जितना है जितना होना चाहिए वो सारी चीज़े आपको समझ में आएंगे तो आपको एक बिंदू समझ में आएगा कि जहां हम सभी विद्यारतियों के लिए जो सिक्ष इसका मतलब है कि वो तीनों सिक्षक उस विशे में उस बिंदू में दक्ष होने चाहिए उनकी अपने उस विशे को लेकर उस बिंदू को लेकर मजबूत पकड़ होनी चाहिए स्पस्टता होनी चाहिए अब ऐसे सिक्षकों की उपलब्धता भारत विशेज जैसे देश में थोड़ा सा जटिल कार्य हो जाता है जहां जनसंख्या अधिक है सिक्षा से आवश्यक्ताएं अधिक है और गुणवत्ता पून सिक्षण की कमी है एक गुणवत्ता पून सिक्षण कराने वाले सिक्षकों की कमी है इसका एक दोश क्या हो जाएगा कि इस विधी के लिए विशेश जो दक्ष सिक्षक है उन दक्ष सिक्षकों को ढूंगना एक जटिल कार्य होता है तो एक प्रमुख दोश तो आप इसका यही कह देंगे इस विधी के उतियोग के लिए दक्ष सिक्षकों को ढूंगना ढूंगना जटिल कार्य होता है और ये कार्य जटिल इसलिए भी है क्योंकि बहारत में आप देखे कितने सारे विशेश है अब उन सभी विश्यों के लिए अलग-अलग सिक्षकों के उपलब दता तो यदि मैं केवल तीन ही सिक्षक मान कर चलूंग या आप दो ही सिक्षक मान कर चलिए तो भी आप देखेंगे कि जस्ट सिक्षकों की जो आवश्यक्ता होगी वो दो गुनी हो जाएगी यदि तीन सिक्षकों गे तो तीन गुनी हो जाएगी तो एक दोश पुर्मुक हो गया इसमें एक जब हम कह रहे हैं कि दो गुना सिक्षक चाहिए यानि कि सिक्षकों की अधिक सिक्षकों की आवश्यक्ता है तो ये भी क्या हो जाएगा इस विदी का एक दोश हो जाएगा कि इसमें सिक्षन के लिए अधिक सिक्षकों की होगी विवस्था होगी तो क्या होगा सिख्षकों की आवश्षक्ता में तीन गुना की व्रद्धी हो जाएगी तो हुआ कि इसमें अधिक सिख्षकों की आवश्षक्ता होती है तो एक दोश क्या हो जाएगा इस विधी का कि इस विधी में अधिक सिख्षकों की आवशक्ता होती है और अधिक सिख्षकों की आवशक्ता कैसी ऐसे सिख्षक जो दक्ष हो जिनकी उस विशे पर पकड़ हो आज समझ पा रहे हैं जिनकी उस विशे पर पकड़ हो जो दक्ष सिख्षकों जो गुणवत्ता पून सिख्षन का कारे करा सकें ऐसे सिख्षकों की आवशक्ता होगी तो ये भी इस विधी का दोश हो जाएगा दूसरी बात हम ये कहेंगे कि सभी विशे ऐसे नहीं होते जो इस विधी का उप्योग सभी विशे के संदर में किया जा सकें एक दोश ये भी हो जाएगा कि ये विधी सभी विशे को पढ़ाने के लिए उप्योगी नहीं है ये है विधी सभी विशे को पढ़ाने के लिए उप्योगी नहीं है पढ़ाने के लिए उप्योगी नहीं है यदि आप समानिर देखें तो जिसे मानवी की कविशे हो गया हम हिंदी की बात करें हम हिंदी की बात कर लें तो वही एक सिक्षक परियाप्त होगे इतिहास के संदर में बात कर लें तो वहां ऐसा हो सकता है कि एक से अधिक दो सिक्ष वो भी हम जब एक तरीके से थोप ना चाहेंगे तब वरना एक सिक्षक होंगे परियाप्त हो जाएगा विज्ञान विशे की हम बात करें वहाँ अवश्यक्त हो सकती है किसी नई प्रोध्योगी की को लेकर पढ़ाया जाना हो वहाँ दोसे अधिक सिक्षकों की अवश्यक्त हो सकती है लेकिन हर विशय को पढ़ाने के लिए, सभी विशयों को पढ़ाने के लिए इस विधी का उपयोग किया जाए वो सही नहीं है, इस विधी का उपयोग हर विशय के लिए सही नहीं है, हर विशय को इस विधी का प्रियोग करके अधिगम कारण नहीं कराया जा सकता, एक दोश ये हो जाएगा तो दोश हम ये कह सकते हैं कि जब दो या दो से अधिक सिक्षक हो जाएंगे तो स्वभाविक है कि उन्हें कार्य योजना बनाने के लिए भी अधिक समय लगेगा यानि कि इस विधी में जो समय का निर्धारन होगा जैसे एक सिक्षक होते वो हर पक्ष को ले अधिक समय के आवशक्ता होगी वो यदि समय अधिक लग रहा है किसी विधी में यदि कोई विधी सिक्षण कार कराने में किसी विधी के द्वारा विध्यारतियों को पढ़ाने में समय अधिक लग रहा है तो वो विधी उत्तम विधी नहीं है यदि समय अधिक लगेगा तो पाठ्ठे करम समय पर पूरा नहीं हो पाएगा और यदि कोई सिक्षन विधी समय रहते अपने समय पर निश्चित समयावधी पर पाठ्ठे करम पूरा नहीं करा पाती है तो वो उत्तम सिक्षन विधी तो नहीं हो सकती बात समझ आ रहे हैं यहां तक कि एक उत्तम सिक्षन विधी होने के लिए आवश्यक है कि वो विधी समय वो विधी श्रम बचाती हो, समय को ध्यान में रखती हो, समय के अनुसार कम खर्चीली हो, मित वियाई हो, अप वियाई ना हो, विध्यारतियों की उर्जा के अनुसार क्योंकि समय रहते पाठ्थे क्रम पूरा करना आवश्यक होता है बात समझ आ गई तो ये क्या हो जाएंगे ये समहू सिक्षन विधी के दोश हो जाएंगे मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको समहू सिक्षन पदती या टीम टीचिंग मैथड को लेकर एक बहतर समझ भूज बनी होगी कुछ नया तो आपने आज भी सीखा ही होगा आज के लिए इतना ही रखते हैं मिलते हैं आपसे किसी अगली क्लास में किसी अगली चर्चा के साथ Till then, Bye Bye Have a nice day झाल